coronavirus से निपटने के लिए देश में लॉकडाउन 3 मई तक बढ़ा दिया गया है। इस बीच मुंबई के bandra रेलवे स्टेशन पर प्रवासी मजदूरों की भारी भीड़ इकट्ठा हो गई। ये सभी मजदूर घर जाने के लिए स्टेशन पर पहुंच गए। मजदूरों को उम्मीद थी कि लॉकडाउन खत्म हो जाएगा। उन्हें हटाने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज का इस्तेमाल किया। बताया जा रहा है कि पुलिस की कार्यवाही के बाद भीड़ हट गई। स्थानीय नेताओं का कहना है कि लोगों को समझाया जा रहा है कि उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी और हर संभव मदद की जाएगी। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि महाराष्ट्र सरकार इन मजदूरों के खाने का इंतजाम करेगी। हम मजदूरों को समझा रहे हैं कि उनकी परिस्थितियों को सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। इस पूरी घटना पर महाराष्ट्र सरकार के मंत्री आदित्य ठाकरे ने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि bandra स्टेशन पर वर्तमान स्थिति मजदूरों को हटा दिया गया। उन्होंने कहा कि सूरत में हाल ही में कुछ मजदूरों ने दंगा किया था। केंद्र सरकार उन्हें घर पहुंचाने को लेकर फैसला नहीं ले पाई। आदित्य ठाकरे ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है, प्रवासी मजदूर खाना और शेल्टर नहीं चाहते, वे घर जाना चाहते हैं। आदित्य ठाकरे ने कहा कि गुजरात के सूरत में कानून और व्यवस्था की स्थिति काफी हद तक एक समान स्थिति के रूप में देखी गई है और सभी प्रवासी श्रमिक शिविरों से प्रतिक्रिया समान है। कई खाने या रहने से इनकार कर रहे हैं। वर्तमान में महाराष्ट्र में विभिन्न आश्रय शिविरों में 6 लाख से अधिक लोगों को रखा गया है। Bureau report, व्हीएसआरएस न्यूज़, bandra.